मधुबन के बाबा, मधुबन के बाबा, मुरली वाले आपका क्या कहना, आपका क्या कहना।
om shanti. 24 October 2021 अव्यक्त बाप दादा के महावाक्य ओरिजिनल डेट 11 नवंबर उन्नीस सौ नवासी।
अव्यक्त मुरली का सार है दिव्यता, संगम युगी ब्राह्मणों का श्रृंगार। दिव्यता, संगम युगी ब्राह्मणों का श्रृंगार। आज दिव्य बुद्धि विधाता, दिव्य दृष्टिदाता अपने दिव्य जन्मधारी दिव्य आत्माओं को देख रहे हैं। बाप दादा ने हर एक बच्चे को दिव्य जीवन अर्थात दिव्य संकल्प, दिव्य बोल, दिव्य कर्म करने वाली दिव्य मूर्तियां बनाया है। बाप दादा ने हर बच्चे को दिव्य जीवन दिया अर्थात दिव्य संकल्प, दिव्य बोल, दिव्य कर्म करने वाली दिव्य मूर्तियां बनाया है। दिव्यता आप संगम युगी बच्चों का श्रेष्ठ श्रृंगार है। एक है साधारणता, दूसरा है दिव्यता। दिव्यता की निशानी आप सब जानते हो। दिव्य जीवनधारी आत्मा किसी भी आत्मा को अपने दिव्य नयनों द्वारा अर्थात दृष्टि द्वारा साधारणता से परे दिव्य अनुभूतियां कराएगी। सामने आने से ही साधारण आत्मा अपनी साधारणता को भूल जाएगी। सामने आने से साधारण आत्मा अपनी साधारणता को भूल जाएगी, क्योंकि आजकल के समय अनुसार वर्तमान के साधारण जीवन से मेजॉरिटी आत्माएं संतुष्ट नहीं है। आगे चलकर ये आवाज़ सुनेंगे, ये जीवन कोई जीवन नहीं है, जीवन में कुछ नवीनता चाहिए। अलौकिकता, दिव्यता जीवन का विशेष आधार है, ये अनुभव करेंगे। अलौकिकता, दिव्यता जीवन का विशेष श्रृंगार है, ये अनुभव करेंगे। कुछ चाहिए, कुछ चाहिए, इस चाहिए के प्यास से चारों ओर ढूंढेंगे। जैसे स्थूल पानी की प्यास में तड़फता हुआ मानव चारों ओर पानी की बूंद के लिए तड़फता है, ऐसे दिव्यता की प्यासी आत्माएं चारों ओर अंजलि लेने के लिए तड़फती हुई दिखाई देंगी। तड़फती हुई कहाँ पहुंचेंगी?
आप सबके पास ऐसे दिव्यता के खजाने से भरपूर बने हो। हर समय दिव्यता अनुभव होती है, वह कभी साधारण कभी दिव्य। जब बाप ने दिव्य दृष्टि, दिव्य बुद्धि का वरदान दे दिया तो दिव्य बुद्धि में साधारण बातें आ नहीं सकती। दिव्य जन्मधारी ब्राह्मण तन से साधारण कर्म कर नहीं सकते। ये दिव्य जन्म है, नया जन्म है। दिव्य जन्मधारी ब्राह्मण इस ब्राह्मण तन से साधारण कर्म कर नहीं सकता। चाहे देखने में लोगों के लिए साधारण कर्म हो, दूसरों के समान आप सब भी व्यवहार करते हैं, व्यापार करते हैं, व गवर्नमेंट की नौकरी करते हैं, माताएं खाना बनाती हैं, देखने में साधारण कर्म है, लेकिन इस साधारण कर्म में भी आपका और लोगों से न्यारा अलौकिक दिव्य कर्म हो। महान अंतर इसलिए सुनाया कि दिव्य जन्मधारी ब्राह्मण तन से साधारण कर्म नहीं करते, मन से साधारण संकल्प नहीं कर सकते, धन को साधारण रीति से कार्य में नहीं लगा सकते, क्योंकि तन मन धन तीनों के ट्रस्टी हो, इसलिए मालिक बाप की श्रीमत के बिना कार्य में नहीं लगा सकते। हर समय बाप की श्रीमत दिव्य कर्म करने की मिलती है, इसलिए चेक करो सारे दिन में साधारण बोल और कर्म कितना समय रहा और दिव्य अलौकिक कितना समय रहा, साधारण कितना रहा, दिव्य और अलौकिक कितना समय रहा। कई बच्चे कहाँ कहाँ बहुत भोले बन जाते हैं, चेक करते हैं लेकिन भोलेपन में समझते हैं सारे दिन में कोई विशेष गलती तो की नहीं, बुरा सोचा नहीं, बुरा बोला नहीं, लेकिन ये चेक किया कि दिव्य व अलौकिक कर्म किया, क्योंकि साधारण बोल व कर्म जमा नहीं होता, ना मिटता है ना बनता है। वर्तमान का दिव्य संकल्प व दिव्य बोल और कर्म भविष्य का जमा करता है। जमा का खाता बढ़ता नहीं है, तो जमा करने के हिसाब में भोले बन जाते हैं, खुश रहते हैं कि मैंने वेस्ट नहीं किया, लेकिन सिर्फ इसमें खुश नहीं रहना, वेस्ट नहीं किया लेकिन बेस्ट कितना बनाया। कई बार बच्चे कहते मैंने आज किसी को दुख नहीं दिया, लेकिन सुख भी दिया, दुख नहीं दिया, इससे वर्तमान अच्छा बनाया, लेकिन सुख देने से जमा होता है।
वह किया या सिर्फ वर्तमान में ही खुश हो गए? सुखदाता के बच्चे सुख का खाता जमा करते हैं। सिर्फ ये नहीं चेक करो कि दुख नहीं दिया, लेकिन सुख कितना दिया। जो भी संपर्क में आए मास्टर सुखदाता द्वारा हर कदम में सुख की अनुभूति करे। जो भी संपर्क में आए मास्टर सुखदाता द्वारा हर कदम में सुख की अनुभूति करे। इसको कहा जाता दिव्यता व अलौकिकता। तो चेकिंग भी साधारण से गुह्य चेकिंग करो। हर समय स्मृति में रखो, एक जन्म में 21 जन्मों का खाता जमा करना है तो सब खाते चेक करो। तन से कितना जमा किया, मन के दिव्य संकल्प से कितना जमा किया और धन को श्रीमत प्रमाण श्रेष्ठ कार्य में लगाकर कितना जमा किया। तीनों को ही चेक करना है, तन मन धन तीनों को ही कितना जमा किया। जमा के खाते की तरफ विशेष अटेंशन दो, क्योंकि आप विशेष आत्माओं का जमा करने का समय इस छोटे से जन्म के सिवाय सारे कल्प में कोई समय नहीं है। और आत्माओं का हिसाब अलग है। आप श्रेष्ठ आत्माओं के लिए अब नहीं तो कभी नहीं। तो समझा क्या करना है, इसमें भोले नहीं बनो, पुराने संस्कारों में भोले मत बनो। बाप दादा ने रिजल्ट देखी, कितनी बातों की रिजल्ट में जमा का खाता बहुत कम है, उसका विस्तार फिर सुनाएंगे। सभी स्नेह में सब कुछ भुलाकर पहुंच गए हैं। बाप दादा भी बच्चों का स्नेह देख एक घड़ी के स्नेह का रिटर्न अनेक घड़ियों की प्राप्ति का देता ही रहता है। आप सबको इतने बड़े संगठन में आने के लिए क्या-क्या पक्का कराया? इतने बड़े संगठन में आने के लिए क्या-क्या पक्का कराया? पहले तो पटरानी बनना पड़ेगा, चार दिन ही, चार दिन ही रहना पड़ेगा, आना जाना ही पड़ेगा। तो सब बातें सुनते हुए स्नेह में पहुंच गए। ये, ये भी अपना लक समझो जो इतना मिल रहा है। फिर भी जड़ मूर्तियों के दर्शन के समान खड़े खड़े रात तो नहीं बिताते हो ना। तीन पैर पृथ्वी तो सबको मिली है ना, यहाँ भी आराम से बैठे हो। संख्या बढ़ गई तो नीचे सोना पड़ा। तो बाबा अंतर बता रहे हैं कि भक्ति मार्ग में तो दर्शन के लिए लाइन में खड़े रहते हैं और आपको तो रहने के लिए, सोने के लिए तीन पैर पृथ्वी मिली है ना। तीन पैर पृथ्वी सबको मिली है, यहाँ भी आराम से बैठे हो। जब आगे वृद्धि होगी तो स्वतः विधि भी परिवर्तन होती रहेगी, लेकिन सदैव ये अनुभव करो जो भी मिल रहा है वो बहुत अच्छा है, क्योंकि वृद्धि तो होनी ही है, परिवर्तन भी होना ही है। तो सभी को आराम से रहना खाना मिल रहा है ना।
खाना और सोना दो चीज़ें ही चाहिए। माताओं को तो बहुत खुशी होती है क्योंकि बना बनाया भोजन यहाँ मिलता है। वहाँ तो बनाओ, भोग लगाओ, फिर खाओ, यहाँ बना हुआ भोग लगा हुआ भोजन मिलता है। इसलिए माताओं को तो अच्छा आराम है, कुमारों को भी आराम मिलता है क्योंकि उनके लिए बड़ी प्रॉब्लम खाना बनाने की ही है। यहाँ तो आराम से बना हुआ भोजन खाया ना, सदैव ऐसे इजी रहो। जिसके संस्कार इजी रहने के होते हैं उनको हर कार्य सहज अनुभव होने के कारण इजी रहते हैं। संस्कार टाइट हैं तो सरकमस्टांस भी टाइट हो जाते हैं। संबंध संपर्क वाले भी टाइट व्यवहार करते हैं, टाइट अर्थात खींचातान में रहने वाले। तो सभी ड्रामा के हर दृश्य को देख देख हर्षित रहने वाले हो ना, या कभी-कभी अच्छे बुरे के आकर्षण में आ जाते हो। ना अच्छे में ना बुरे में, किसी में आकर्षित नहीं होना, सदा हर्षित रहना। ना अच्छे में ना बुरे में, किसी में भी आकर्षित नहीं होना, सदैव हर्षित रहना है। अच्छा, सदा हर कदम में दिव्यता अनुभव करने वाले और कराने वाले दिव्य मूर्तियों को, सदा अपने जमा के खाते को बढ़ाने वाले नॉलेजफुल आत्माओं को, सदा हर समस्या को इजी स्थिति द्वारा इजी पार करने वाले ऐसे समझदार बच्चों को, अनेक आत्माओं के जीवन की प्यास को बुझाने वाले मास्टर ज्ञान सागर श्रेष्ठ आत्माओं को ज्ञान सागर बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। बॉम्बे ग्रुप, बॉम्बे निवासी बच्चे सर्व खजानों से संपन्न होना, सदा अपने को संपन्न आत्मा हूँ ऐसा अनुभव करते होना। संपन्नता संपूर्णता की निशानी है। संपूर्णता की चेकिंग अपनी संपन्नता से कर सकते हो, क्योंकि संपूर्णता माना सर्व खजानों से फुल होना। जैसे चंद्रमा जब संपन्न होता है तो संपन्नता उसकी संपूर्णता की निशानी होती है। इससे और आगे नहीं बढ़ेगा, बस इतनी ही संपूर्णता है, जरा भी किनारी कम नहीं होती, संपन्न होता है। तो आप सब ज्ञान, योग, धारणा, सेवा सभी में संपन्न, इसी को संपूर्णता कहा जाता है। इससे जान सकते हो कि संपूर्णता के समीप हैं या दूर हैं। संपन्न हो अर्थात संपूर्णता के समीप हो, तो सब समीप हो। कितने समीप हो? आठ तक, सौ तक या सोलह हजार तक? आठ की समीपता, फिर सौ की समीपता, फिर सोलह हजार की समीपता। कितने समीपता वाले हैं यही चेक करना है। अच्छा है, फिर भी दुनिया के कोटों से आप बहुत बहुत भाग्यवान हो।
वह तड़फने वाले हैं। आप संपन्न आत्माएं हो, प्राप्ति स्वरूप आत्माएं हो। ये खुशी है ना? रोज अपने से बात करो, हमारे सिवाय और कौन खुश रह सकता है। यही वरदान सदा स्मृति में रखना कि समीप हैं, संपन्न है। अभी तो समीप मिलना भी हो गया। जैसे स्थूल में समीप अच्छा लगता है, वैसे स्थिति में भी सदा समीप अर्थात सदा संपन्न बनो। दूसरा ग्रुप है गुजरात ग्रुप। सभी दृष्टि द्वारा शक्तियों के प्राप्ति की अनुभूति करने के अनुभवी होना। जैसे वाणी द्वारा शक्ति की अनुभूति करते हो, मुरली सुनते हो तो समझते हो शक्ति मिली, ऐसे दृष्टि द्वारा शक्तियों की प्राप्ति की अनुभूति के अभ्यासी बने हो या वाणी द्वारा अनुभव होता है, दृष्टि द्वारा कम। बाबा पूछ रहे हैं कि वाणी द्वारा अनुभव होता है और दृष्टि द्वारा कम। दृष्टि द्वारा शक्ति कैच कर सकते हो, क्योंकि कैच करने के अभ्यासी होंगे तो दूसरों को भी अपनी दिव्य दृष्टि द्वारा अनुभव करा सकेंगे। आगे चलकर वाणी द्वारा सबको परिचय देने का समय भी नहीं होगा और सरकमस्टांस भी नहीं होंगे, तो क्या करेंगे? वरदानी दृष्टि द्वारा, महादानी दृष्टि द्वारा महादान देंगे, वरदान देंगे। दृष्टि द्वारा शांति की शक्ति, प्रेम की शक्ति, सुख व आनंद की शक्ति सब प्राप्त होती है। दृष्टि के द्वारा शांति की शक्ति, प्रेम की शक्ति, सुख व आनंद की शक्ति सब प्राप्त होती है। जड़ मूर्तियों के आगे जाते हैं तो जड़ मूर्ति बोलती तो नहीं है ना, फिर भी भक्त आत्माओं को कुछ ना कुछ प्राप्ति होती है, तभी तो जाते हैं ना। कैसे प्राप्ति होती है? उनके दिव्यता के वाइब्रेशन से दिव्य नैनों की दृष्टि को देख वाइब्रेशन लेते हैं। कोई भी देवता या देवी की मूर्ति में विशेष अटेंशन नैनों की तरफ देखेंगे, फेस की तरफ अटेंशन जाता, क्योंकि मस्तक के द्वारा वाइब्रेशन मिलते, नैनों द्वारा दिव्यता की अनुभूति होती है। वो हैं जड़ मूर्तियां, लेकिन किसकी हैं? आप चैतन्य मूर्तियों की ही जड़ मूर्तियां हैं। ये नशा है कि हमारी मूर्तियां हैं। चैतन्य में ये सेवा की है तब जड़ मूर्तियां बनी हैं। तो दृष्टि द्वारा शक्ति लेना, दृष्टि द्वारा शक्ति देना, ये प्रैक्टिस करो। दृष्टि द्वारा शक्ति लेना, पहले बाप दादा से, फिर सबको देना, इसका अभ्यास करो। शांति की शक्ति की अनुभूति बहुत श्रेष्ठ है। जैसे वर्तमान समय साइंस की शक्ति का कितना प्रभाव है, हर एक अनुभव करते हैं, लेकिन साइंस की शक्ति निकली किससे है?
साइलेंस की शक्ति से ना, जब साइंस की शक्ति अल्पकाल के लिए प्राप्ति करा रही है तो साइलेंस की शक्ति कितनी प्राप्ति कराएगी? साइंस की शक्ति अल्पकाल के लिए प्राप्ति करा रही है तो साइलेंस की शक्ति कितनी प्राप्ति कराएगी? तो बाप की दिव्य दृष्टि द्वारा स्वयं में शक्ति जमा करो तो फिर जमा किया हुआ समय पर दे सकेंगे। अपने लिए ही जमा किया, कार्य में लगा दिया, अर्थात कमाया और खाया। जो कमाते हैं और खा के ख़त्म कर देते हैं, उनका कभी भी जमा नहीं होता। और किसका जमा का खाता नहीं होता, उसको समय पर धोखा मिलता है। जिसका जमा का खाता नहीं होता, उसको समय पे धोखा मिलता है। धोखा मिलेगा तो दुख की प्राप्ति होगी। ऐसे ही साइलेंस की शक्ति जमा नहीं होगी, दृष्टि के महत्व का अनुभव नहीं होगा, तो लास्ट समय श्रेष्ठ पद प्राप्त करने में धोखा खा लेंगे। साइलेंस की शक्ति जमा नहीं होगी, दृष्टि के महत्व का अनुभव नहीं होगा, तो लास्ट समय श्रेष्ठ पद प्राप्त करने में धोखा खा लेंगे, फिर दुख होगा, पश्चाताप होगा। इसलिए अभी से बाप की दृष्टि द्वारा प्राप्त हुई शक्तियों को अनुभव करते, जमा करते रहो। तो जमा करना आता है। जमा होने की निशानी क्या होगी? नशा होगा। जैसे साहूकार लोगों के चलने, बैठने, उठने में नशा दिखाई देता है, और जितना नशा होता उतनी खुशी होती है। तो यह है रूहानी नशा। इस नशे में रहने से खुशी स्वतः होगी। खुशी जन्म सिद्ध अधिकार है। सदा खुशी की झलक से औरों को भी रूहानी झलक दिखाने वाले बनो। खुशी की झलक से औरों को भी रूहानी झलक दिखाने वाले बनो। इस वरदान को सदा स्मृति में रखना। कुछ भी हो जाए, खुशी के वरदान को खोना नहीं। समस्या आएगी और जाएगी, लेकिन खुशी नहीं जाए, क्योंकि खुशी हमारी चीज़ है। समस्या परिस्थिति है, दूसरे की तरफ से आई हुई है। अपनी चीज़ को सदा साथ रखते हैं ना। पराई चीज़ तो आएगी भी और जाएगी भी। परिस्थिति माया की है, अपनी नहीं है। अपनी चीज़ को खोना नहीं होता, तो खुशी को खोना नहीं। चाहे ये शरीर चला जाए, लेकिन खुशी ना जाए। खुशी से शरीर भी जाएगा तो बढ़िया मिलेगा, पुराना जाएगा नया मिलेगा। तो गुजरात और महाराष्ट्र वाले इस महानता में सदा रहना, खुशी में महान बनना। अच्छा, नेक्स्ट ग्रुप है कर्नाटक। इस ड्रामा के अंदर विशेष पार्ट बजाने वाली विशेष आत्माएं हैं, ऐसा अनुभव करते हो ना?
इस ड्रामा के अंदर विशेष पार्ट बजाने वाली हम विशेष आत्माएं हैं, ऐसा अनुभव करते हो ना। जब अपने को विशेष आत्मा समझते हैं तो बनाने वाला बाप स्वतः ही याद आता है, याद सहज लगती है, क्योंकि संबंध याद रहता है। संबंध याद का आधार है। जहाँ संबंध होता है वहाँ याद स्वतः सहज हो जाती है। जब सर्व संबंध एक बाप से हो गए तो और कोई रहा ही नहीं। एक बाप सर्व संबंधी है, इस स्मृति से सहज योगी बन गए। कभी मुश्किल तो नहीं लगता। बाबा ही सर्व संबंधी है। मात पिता बंधु सखा गाइड सब कुछ बाबा है। इस एक स्मृति से सहज योगी बन गए, कभी मुश्किल तो नहीं लगता। जब माया का वार होता तब मुश्किल लगता है। माया को सदा के लिए विदाई देने वाले बनो। जब माया को विदाई देंगे तब बाप की बधाइयाँ बहुत आगे बढ़ाएंगे। परमात्म दुआएं एक जन्म नहीं अनेक जन्म श्रेष्ठ बनाती हैं। सदा ये स्मृति में रखना कि हम हर कदम में बाप की, ब्राह्मण परिवार की दुआएं लेते सहज उड़ते चलें। बाप की, ब्राह्मण परिवार की दुआएं लेते सहज उड़ते चलें। ड्रामा में विशेष आत्माएं हो, विशेष कर्म कर अनेक जन्मों के लिए विशेष पार्ट बजाने वाले हो। साधारण कर्म नहीं, विशेष कर्म, विशेष संकल्प और विशेष बोल हो। तो आंध्रा वाले विशेष सेवा यही करो कि अपने श्रेष्ठ कर्म द्वारा, अपने श्रेष्ठ परिवर्तन द्वारा अनेक आत्माओं को परिवर्तन करो। अपने को आईना बनाओ, आपके आईने में बाप दिखाई दे, आपके आईने में बाप दिखाई दे, ऐसी विशेष सेवा करो। तो याद रखना, मैं दिव्य आईना हूँ, मुझ आईने द्वारा बाप ही दिखाई दे। समझा? आज का वरदान, सदा एक स्थिति के तख्त पर विराजमान रहने वाले बाप दादा के दिल तख्त नशीन भव। सदा एक स्थिति के तख्त पर विराजमान रहने वाले बाप दादा के दिल तख्त नशीन भव। सबसे श्रेष्ठ तख्त बाप दादा के दिल तख्त नशीन बनना है। लेकिन इस तख्त पर बैठने के लिए अचल अडोल एक स्थिति का तख्त चाहिए। अगर इस स्थिति के तख्त पर स्थित नहीं हो पाते तो बाप दादा के दिल रूपी तख्त पर स्थित नहीं हो पाते। इसके लिए अपने भ्रिकुटी तख्त पर अकाल मूर्त बन स्थित हो जाओ। इस तख्त से बार बार डगमग ना हो तो बाप दादा के दिल तख्त पर विराजमान हो सकेंगे।
श्रेष्ठ स्थिति के आसन पर रहेंगे, एक स्थिति पर रहेंगे तो बाप दादा के दिल तख्त पर विराजमान रहेंगे। उसके लिए बार बार अपने आप को भ्रिकुटी तख्त पर बैठा हुआ देखेंगे। जब स्थिति एक रस होगी तो बाप दादा के दिल तख्त नशीन बनेंगे। स्लोगन है, शुभ चिंतन द्वारा नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करो। शुभ चिंतन में बहुत ताकत है, उससे नेगेटिव को पॉजिटिव में परिवर्तन करो। ओम शांति।